गोंडवाना गरतंत्र पार्टी में रास्टी अध्यक्ष पत को लेकर दो गुट आमने सामने आ गए हैं एक गुट ने पूर्ब जिला पंचायत उपाध्यक्ष जमक लाल को रास्टी अध्यक्ष लिया आपको दादे की वर्तमान में पूर विधायक मनमोहन शाह बट्टी की बेटी मोनिका भट्टी गोंडवाना गरतंत्र पार्टी की रास्टी अध्यक्ष के रूप में काम कर रही है लेकिन इसी बीच जिला पंचायत चिंदवाड़ा में उपाध्यक्ष रहे गोंडवाना गरतंत्र पार्टी के निश्कासित जिला अध्यक्ष जमक सर्याम एक गुट की बैठक उनों ने लिया और खुद को अपने साथियों के साथ अखिल भारतिये गोंडवाना गरतंत्र पार्टी के समर्थकों में खलबली मची हुई है मोनिका मनमहन शाह बट्टी ने जमक लाल उसरयाम फर्जी अध्यक्ष बताया और 10-8-9-29 में हमारी जो पूर्व अध्यक्ष की मोनिका मनमहन सा बट्टी जो उनका कारकार समाफ्थ हो गया तो नहीं सिरे से राश्टी अध्यक्ष और पार्टी को सुचारू दंग से चलाने के लिए आज बैठक रखी गया पूरी जो फरजी वाड़ा है इसको लेके हमने निर्वाचि लागों भी शिकायत किया है चुनवाडा में भी कलेक्टर महदर एसपे महदय को भी इसकी शिकायत कर दी गई उसमें जाच की जा रही है अपरे लड़ाई एक सिर्फ अकेले पार्टी की नहीं रही है यह पूरी चुनवाडा जिले के आदो यह समाज की लड़ाई है यह इसको पूरा समाज मेरे साथ कर रहा है